हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैमरे के अंदर जो Sensor Size है उससे इमेज क्वालिटी में क्या फ़र्क पड़ता है। आपका सेंसर हर चीज़ में होता है, मोबाइल फ़ोन के अंदर भी सेंसर होता है, सेंसर ही आपका इमेज को कैप्चर करता है। तो इसकी इम्पोर्टेंस हम जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं गाइस तो चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस जो सेंसर होता है बेसिकली वो आपका लाइट को कैप्चर करता है। उसके ऊपर जब लाइट पड़ती है सेंसर के सामने आपका एक शटर होता है। शटर स्पीड अगर आपने स्लो रखी है तो उतनी ही देर के लिए जो भी आपने शटर स्पीड रखी है उतनी ही देर के लिए शटर सेंसर के सामने से हटेगा, लाइट उसके ऊपर पड़ेगी सेंसर के ऊपर और सेंसर आपका इमेज को कैप्चर कर लेगा। इमेज के साथ साथ जितनी भी डिटेल्स और सारी इन्फॉर्मेशन होती है वो सब की सब सेंसर आपका कैप्चर करता है। तो इसलिए अगर आपके कैमरे का सेंसर अच्छा है तो आपका कैमरा बेहतर इमेज कैप्चर करेगा। अगर आपके कैमरे में मेगापिक्सल ज़्यादा है लेकिन सेंसर की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है तो वो आपकी अच्छी इमेज कैप्चर नहीं करेगा। अब गाइस बात कर लेते हैं सेंसर के साइज़ की। तो सेंसर का साइज़ बेसिकली ये होता है कि आपका सेंसर कितना बड़ा है। अगर हम full frame camera की बात करें तो उसमें आपका 35 mm का आपका सेंसर होता है। जितने भी आपके full frame camera है ये बेसिकली जो 35 mm का Sensor Size है इन्होंने इनहेरिट किया है। जो पुराने ज़माने में आपकी फिल्म होती थी, फिल्म यानी वो जो रोल जिसको कि हम नेगेटिव या रील बोलते थे, तो जो आपके फिल्म वाले कैमरा होते थे जो उसके अंदर आपकी रील पड़ती थी उसका जो एक फ़ोटो का साइज़ होता था वो 35 mm होता था। तो उसके बाद जब डिजिटल कैमरा बनाए गए फुल फ्रेम तो उसमें भी उन्होंने 35 mm को एक पूरा फुल विड्थ वाला सेंसर रखा। लेकिन अधिकतर जो आपके dslr या mirrorless कैमरा जो आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे उसमें आपका पूरा सेंसर नहीं होता, उसमें आपका थोड़ा सा छोटा सेंसर होता है। जैसे कि हम nikon की बात करें, sony की बात करें, fuji फिल्म की बात करें तो इसमें आपका 1.5 टाइम्स का क्रॉप फैक्टर रहता है। यानी कि इन तीनों ब्रांड्स में जो आपके क्रॉप सेंसर वाले जो कैमरा आते हैं उसमें सेंसर 1.5 टाइम्स छोटा होगा एक फुल फ्रेम यानी 35 mm वाले सेंसर के मुकाबले। अगर हम canon की बात करें तो इसमें आपका सेंसर और भी ज़्यादा छोटा होता है 1.6 टाइम्स। तो इसलिए canon की थोड़ी सी इमेज क्वालिटी कम रहती है अगर हम APS-C camera यानी Crop Sensor Camera की बात करें। फुल फ्रेम में चाहे canon हो, चाहे sony हो या nikon हो या पैनासोनिक हो, सब में आपको 35 mm का ही सेंसर मिलेगा। कोई सी भी ब्रांड हो पूरा सबका सेंसर बराबर होगा। तो उसमें जो एडवांटेज होता है या डिसएडवांटेज होता है वो नलीफाई हो जाता है, सारी ब्रांड उसमें एक जैसा परफॉर्म करेगी।
उसके अलावा जो आपके नए सेंसर आ रहे हैं वो आपकी लो लाइट में परफॉर्मेंस और ज़्यादा बेहतर देंगे, क्योंकि उनकी जो लाइट के टुवर्ड्स सेंसिटिविटी है वो और थोड़ी सी बेहतर हो जाती है। तो लो लाइटिंग सिचुएशन में जब वो इमेज को कैप्चर करते हैं तो उसके अंदर कम नॉइज़ आएगा। अब हम बात कर लेते हैं, अगर हम मोबाइल फ़ोन के सेंसर को डीएसएलआर फुल फ्रेम या एपीएससी वाले यानी क्रॉप सेंसर से कंपेयर करें तो क्यों हमें डीएसएलआर या mirrorless कैमरा में बेहतर इमेज क्वालिटी मिलती है। तो गाइस, जो आपका मोबाइल फ़ोन के अंदर जो सेंसर होता है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है फिजिकली। भले ही आपको 100 मेगापिक्सल के मोबाइल फ़ोन मिल जाए या 50 मेगापिक्सल के या 200 मेगापिक्सल के, लेकिन जो उसके अंदर सेंसर है वो बहुत ही छोटा सा होता है। अगर हम फुल फ्रेम के सेंसर की बात करें तो उससे तो बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है। मैं एक इमेज डाल देता हूँ स्क्रीन पे, तो आप देख पाएंगे कि फुल फ्रेम वाले सेंसर के मुकाबले मोबाइल फ़ोन का सेंसर कितना छोटा होता है। अब छोटा सेंसर होने से डिसएडवांटेज ये होता है कि आपको कम लाइट मिलती है कैमरा के अंदर, सेंसर के ऊपर कम लाइट पड़ेगी। इस चीज़ को आप इस तरीके से समझ सकते हैं। मान लीजिए आपके पास एक कमरा है, कमरे के अंदर आपने दो बाई दो फीट की एक खिड़की लगाई, ठीक है। अगर हम उस खिड़की को हटा के वन बाई वन फीट की खिड़की लगा दें, यानी कि एक चौथाई छोटी, क्योंकि 50% वो इधर से छोटी होगी और 50% वर्टिकली छोटी होगी, यानी कि एक चौथाई हो गई वो आपकी एरिया में, तो उसमें आपकी लाइट एक बटा चार यानी कि एक बटा चार गुना कम आएगी कमरे के अंदर। तो इसीलिए अगर आपके पास बड़ा सेंसर है तो आप उसको एक खिड़की की तरह समझ सकते हैं। अगर कैमरे के अंदर बड़ा सेंसर होगा तो कैमरे के अंदर ज़्यादा लाइट आएगी, ज़्यादा लाइट आएगी तो आप लोअर आईएसओ पे शूट कर सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा क्लीन इमेजेस मिलेगी। इसीलिए जो प्रोफेशनल लोग होते हैं वो फुल फ्रेम कैमरे को यूज़ करते हैं, क्योंकि वो बहुत ही क्लीन इमेज देते हैं। ज़्यादा लाइट आएगी ऑब्वियसली क्लीन इमेज मिलेगी आपको। इस तरीके से इस चीज़ को आप समझ सकते हैं। अगर आपका सेंसर छोटा होगा तो उसके अंदर ऑब्वियसली कम लाइट आएगी। अगर आपके कमरे में छोटी सी खिड़की है, बहुत ही छोटी सी, तो कमरे में ऑब्वियसली लाइट आएगी तो लेकिन कम आएगी, आपको देखने में भी दिक्कत होगी। अगर आपके कमरे में बड़ी सी खिड़की है, खूब लाइट आ रही है, तो आपको दिन में लाइट भी जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप अपनी नॉर्मल आंखों से पढ़ सकते हो, सारे काम कर सकते हो। लेकिन अगर आपके कमरे में बहुत छोटी सी खिड़की है तो दिन में भी अंधेरा रहेगा, फिर या तो आपको अलग से लाइट कमरे के अंदर जलानी पड़ेगी या फिर कम लाइट में ही आपको चीज़ों को देखना पड़ेगा। कम लाइट में आप चीज़ों को देखोगे तो आपको इतनी क्लियर वो चीज़ें नहीं दिखाई देगी, और अगर आप अलग से लाइट ऐड करोगे तभी वो चीज़ें आपको दिखाई देगी। तो सेम यही चीज़ आपके मोबाइल फ़ोन या छोटे सेंसर वाले कैमरा के केस में होती है, क्योंकि छोटे कैमरे में कम लाइट आएगी। अगर आपको ज़्यादा लाइट चाहिए या तो आपको अलग से एक्स्ट्रा लाइट लगानी पड़ेगी, आपको लैंप्स लगाने पड़ेंगे, फ्लैश लाइट ऐड करनी पड़ेगी ताकि आप क्लीन इमेज कैप्चर कर सको। लेकिन फुल फ्रेम में बड़ा सेंसर होगा तो आपको अलग से ज़्यादा लाइट ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप नेचुरल लाइट में भी शूट कर पाएंगे, आपको अलग से फ्लैश वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मोस्ट लाइकली। अब हम बात कर लेते हैं दूसरा बड़ा एडवांटेज जो आपको बड़े सेंसर से मिलता है। जब आप बड़े सेंसर का कैमरा यूज़ करते हैं जैसे कि full frame camera, तो उसमें आपको डेप्थ ऑफ फील्ड यानी कि जो आपको बैकग्राउंड ब्लर मिलता है वो ज़्यादा मिलता है। अब वो इसलिए ज़्यादा मिलता है कि जो आपका छोटे सेंसर का जो कैमरा होता है वो आपका एक छोटा सा इमेज को यूज़ करता है, जैसे कि आप अभी इस फ्रेम में मुझे देख रहे हैं, ठीक है। अब आपको यही फ्रेम वापस से बनाना है एक छोटे सेंसर के कैमरे में, तो उसके लिए मुझे और ज़्यादा पीछे जाके बैठना पड़ेगा, 2-3 फीट पीछे जाके बैठना पड़ेगा, तब आपको ये फ्रेमिंग मिलेगी एक छोटे सेंसर में, क्योंकि उसमें आपकी क्रॉपिंग ज़्यादा होगी। अब मैं अगर कैमरे से ज़्यादा दूर जाऊंगा, अगर मैं 2-3 फीट पीछे जाऊंगा तो उसकी वजह से बैकग्राउंड ब्लर वैसे ही कम हो जाएगा, क्योंकि बैकग्राउंड ब्लर अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आपको कैमरे के करीब जाना होता है और ज़्यादा फोकल लेंथ पे शूट करना होता है। सिंपल से फंडे है, अगर आपको मैक्सिमम बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो आप कैमरे के काफ़ी करीब हो, फुल जूम किया हो और एपर्चर सबसे कम हो। तो अगर आप full frame camera use कर रहे हो तो उसमें आपको मैक्सिमम बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा, लेकिन अगर आप वही लेंस यूज़ कर रहे हो एक Crop Sensor Camera में, तो क्योंकि आपको दूर जाना पड़ेगा सेम फ्रेमिंग बनाने के लिए, तो उस वजह से आपका बैकग्राउंड ब्लर कम हो जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको इस तरीके से सिंपली समझ लीजिए कि अगर आप Crop Sensor Camera use कर रहे हैं तो आपको 1.5 टाइम्स या 1.6 टाइम्स canon के केस में कम बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा। तो ये दो मेन डिसएडवांटेज होते हैं अगर आप छोटे सेंसर को यूज़ कर रहे हैं तो। अगर आपको मैक्सिमम क्वालिटी चाहिए, आप बहुत ही क्लीन इमेज चाहते हैं, तो आप full frame camera use कीजिए। बड़ा सेंसर होगा, ज़्यादा लाइट कैमरे के अंदर आएगी और आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और बैकग्राउंड ब्लर भी आपको मैक्सिमम मिलेगा। जो भी आप लेंस लगाएंगे आप उस पूरे लेंस को यूज़ कर पाएंगे, मैक्सिमम बैकग्राउंड ब्लर आपको मिल जाएगा। अगर मोबाइल फ़ोन की बात करें तो उनका तो बहुत ही छोटा सेंसर होता है, तो उसमें जो आपको बैकग्राउंड ब्लर मोस्टली मिलता है वो आपका एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, सॉफ्टवेयर के थ्रू होता है। तो इसलिए वो जो आपका बैकग्राउंड ब्लर है वो इतना नेचुरल नहीं दिखता होने के बाद। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा क्लीन इमेजेस इतना मैटर नहीं करती, आपको ठीक ठाक क्वालिटी चाहिए, बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर की आपको इतनी भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Crop Sensor Camera से भी आपको ठीक ठाक बैकग्राउंड ब्लर मिल जाता है और काफ़ी क्लीन इमेज मिल जाती है। अगर आप 50 एम एम एफ वन पॉइंट एट वाले फास्ट प्राइम लेंसेज को यूज़ करें तो आप इन Crop Sensor Camera को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि जो अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ये canon 200D camera से है और ये भी आपका एक Crop Sensor Camera है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बैकग्राउंड ब्लर इस वाले कैमरा से भी मुझे मिल रहा है। और मैं कैमरे से लगभग दो मीटर दूर बैठा हूँ। तो अगर मैं full frame camera use कर रहा होता तो मैं कैमरे के और थोड़ा करीब बैठ सकता। अभी मैं दो मीटर दूर बैठा हूँ, तब मैं शायद एक मीटर दूर बैठ सकता कैमरे के और एग्जैक्टली यही फ्रेमिंग मुझे मिल जाती। तो उस केस में बैकग्राउंड ब्लर भी मुझे और ज़्यादा मिल जाता और थोड़ी सी और क्लीन इमेज मिल जाती। लेकिन इस इमेज को भी देखिए आप, इस वीडियो को भी देखिए, काफ़ी क्लीन है, कोई भी इसमें ग्रेन्स नहीं है। तो इसलिए आप फास्ट primelens यूज़ करिए अगर आप Crop Sensor Camera यूज़ कर रहे हैं तो। और कोई भी अगर आपको ये बोलता है कि मोबाइल फ़ोन की इमेज क्वालिटी ज़्यादा बेहतर रहेगी, इसका सेंसर बहुत अच्छा है, तो वो आपका बेवकूफ़ बना रहा है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन इवन आने वाले पाँच साल में भी काफ़ी इम्प्रूव हो जाएंगे, लेकिन क्योंकि उनका सेंसर काफ़ी छोटा होता है तो इसलिए dslr या mirrorless कैमरा को अभी भी वो बीट नहीं कर पाएंगे। ऑलराइट गाइज, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपको इससे कुछ सीखने को मिला हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक एंड शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचे, उससे मेरा मोटिवेशन और ज़्यादा बढ़ेगा और मैं आपके लिए ऐसा ही और अच्छा कंटेंट लेके आ सकता हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है गाइस तो क्या कर रहे हो, कर लो ना subscribe और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना।